Hi guys, this is Amar sir and welcome to Amar Classes for English YouTube channel. आज मैं आप लोगों के सामने साइंस का हिंदी का जो एग्ज़ाम हुआ था सात फरवरी को, उसका बी सेट लेकर आया हूँ, ठीक है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन जो है वो है कि आँखों का तारा, आँखों का तारा होना का क्या अर्थ होता है? तो आँखों का तारा होना का अर्थ होता है प्रिय होना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका कि चुटकी लेना मुहावरे का अर्थ का क्या अर्थ होता है? तो हंसी उड़ाना। चुटकी लेना मतलब हंसी उड़ाना। तीर मारना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो बड़ा कार्य करना। अगला क्वेश्चन हो गया, दिल छोटा करना मुहावरे का अर्थ होता है, दिल छोटा करना मतलब हतोत्साहित होना। उसके बाद हो गया आपका कि पुष्प का, पुष्प का विशेषण क्या होता है? तो पुष्पित होता है। राष्ट्र शब्द का विशेषण क्या होता है? तो राष्ट्रीय होते हैं। Question number seven, question number seven पे चलते हैं। तो समाज शब्द का विशेषण क्या होता है? तो समाज शब्द का विशेषण सामाजिक होता है। क्वेश्चन नंबर एट, संधि के कितने प्रकार होते हैं? तो संधि के तीन प्रकार होते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है बोल रहा है कौन आ रहा है, किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो ये हो गया आपका प्रश्नवाचक हो गया, ठीक है। कुछ खा लो, यहाँ पर जो है कौन सा सर्वनाम, किस सर्वनाम का उदाहरण है? तो अनिश्चयवाचक। Question number eleven, question number eleven चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता कौन सी है? तो उषा। बीजक के रचयिता कौन है? तो कबीरदास। बीजक के रचयिता कौन है? Kabirdas. Question number thirteen, question number thirteen का नाम थर्टीन अर्धनारीश्वर शीर्षक निबंध में शंकर पार्वती का किस प्रकार का रूप वर्णित है? तो कल्पित रूप वर्णित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, लेखक को स्कूल में झाड़ू लगाते हुए किसने देख लिया था? तो पिताजी ने। किसने देख लिया था? तो पिताजी ने देख लिया था। Question number fifteen, question number fifteen, Munni डाक गाड़ी के पीछे क्यों जाती है? तो चिट्ठी लेने के लिए जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलते हैं। सिक्सटीन, तो सिक्सटीन मानक दूध की जगह क्या मांगता है अपनी माँ से? तो पानी मांगता है। साम्यवादी किससे लड़ रहा है? तो साम्यवादी जो है पूंजीवादी से लड़ रहा है। क्वेश्चन नंबर जो है तुलसीदास, क्वेश्चन नंबर एटीन, तुलसीदास का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य कौन सा है? तो रामचरित्र मानस है। अगला क्वेश्चन हो गया, ठीक है ना, कि रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर जी, ठीक है, रामधारी सिंह दिनकर जी की रचना निम्न में से कौन सा है? रामधारी सिंह दिनकर जी का रचना जो है वो हो गया आपका अर्ध नारीश्वर हो गया। जे कृष्णमूर्ति, जे कृष्णमूर्ति निम्न में से क्या थे? तो वो जे कृष्णमूर्ति की रचना निम्न से क्या है? तो शिक्षा है।
क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर जो है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन, हार जीत शीर्षक कविता निम्न में से किनकी है? हार जीत, तो हार जीत जो है वो आपका अशोक वाजपेयी। हार जीत किनका है? अशोक वाजपेयी का। हार जीत कविता किनकी है? तो अशोक वाजपेयी, अशोक वाजपेयी, ठीक है। अगला क्वेश्चन हो गया आपका, प्यारे नन्हे बेटे को, प्यारे नन्हे बेटे को, प्यारे नन्हे बेटे को जो शीर्षक कविता है उसके नायक कहाँ का रहने वाले हैं? तो भिलाई छत्तीसगढ़, भिलाई छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन हो गया, हर चरना किस कविता का पात्र है? तो हर चरना जो है अधिनायक कविता का पात्र है। दानव दुरात्मा एक, दानव दुरात्मा एक, मानव की आत्मा एक, ये लाइन लिया गया है जन जन का चेहरा एक से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कवियों के कवि निम्नलिखित में से कौन कहे जाते हैं? कवियों के कवि शमशेर बहादुर सिंह, शमशेर बहादुर सिंह को कहे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि यह पुराना माल है, यहाँ पर जो है पुराना शब्द क्या है? तो पुराना शब्द आपका विशेषण है। जो बहुत बोलता है उसे क्या कहते हैं? जो बहुत बोलता है उसे वाचाल कहते हैं। जो पुरुष अभिनय करे उसे क्या कहते हैं? जो पुरुष अभिनय करता है उसे हम अभिनेता कहते हैं। ऐसी संज्ञाएं जिनके खंड सार्थक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें यौगिक कहते हैं। जिस पर विश्वास किया जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? विश्वसनीय होंगे। सिर्फ उत्तर देख लेना है, समझाने के लिए टाइम को बर्बाद नहीं कर सकते हैं। जिसने, आ, जिसने यश को प्राप्त किया हो तो यशस्वी कहते हैं उसे। Question number thirty two, question number thirty two, निरीक्षण करने वाले को निरीक्षक का बोलते हैं। और जी जान शब्द में कौन सा समास है? तो जी जान में जी और जान द्वंद्व समास है। कमल नयन में कौन सा समास है? तो कमल नयन में कर्मधारय है, कर्मधारय समास। आजीवन, आजीवन शब्द में कौन सा समास है? तो आजीवन में जो है अव्ययी भाव है। गुलाब का प्रति, गुलाब का पौधा प्रतिदिन फलता फूलता जा रहा है, इसमें कौन सा पदबंध है? तो क्रिया पदबंध है। कृपणता कौन सी संज्ञा है? तो कृपणता का मतलब होता है आपका गरीबी, ये आपका भाववाचक है, भाववाचक, ठीक है। तो इसमें जो है आपका अगला क्वेश्चन, ओहो, अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है भाववाचक हो गया thirty eight, thirty eight, thirty eight में जो है भारतवर्ष शब्द कौन सा संज्ञा था? भारतवर्ष जो है वो आपका व्यक्तिवाचक है क्योंकि ये नाम है। कवि शब्द में कौन सा संज्ञा है? कवि शब्द में कौन सा संज्ञा है? कवि, तो कवि हो गया आपका जातिवाचक। झुंड में कौन सी संज्ञा है? झुंड में कौन सी संज्ञा है? तो समूहवाचक। भगत सिंह की रचना निम्नलिखित में कौन सी है? भगत सिंह की रचना तो एक लेख और एक पत्र है।
ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना क्या है? ओम प्रकाश वाल्मीकि की जो रचना है वो हो गया आपका जूठन, जूठन हो गया। फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में जो क्वेश्चन है, बालकृष्ण भट्ट की रचना निम्न में से कौन सी? बालकृष्ण भट्ट की रचना जो है वो बातचीत है। जायसी की रचना निम्नलिखित में से कौन सी? जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी करवक है। सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता निम्न में से कौन से? सुभद्रा कुमारी चौहान पुत्र वियोग है। भूषण जी की कविता जो है कौन सी है? तो भूषण जी की कविता कवित है। फोर्टी सेवन, रघुवीर सहाय की कविता कौन सी है? रघुवीर सहाय अधिनायक है। जयशंकर प्रसाद की कविता कौन सी है? तो जयशंकर प्रसाद की कविता जो है तुमुल कोलाहल कलह में है। फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन पे चलते हैं तो भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है? तो भूषण की कविता में वीर रस पाया जाता है। निम्न में से कौन सी कविता गैगरीन का उल्लेख, कि, कौन सी कहानी में गैगरीन का उल्लेख है? तो रोज की कहानी में गैगरीन का उल्लेख है। मेरा खोया हुआ खिलौना अब तक मेरे पास ना आया, ये पंक्ति जो है पुत्र वियोग कविता का है। पंचायती राज में जैसे खो गए हैं पंच परमेश्वर, ये जो लाइन है वो है गांव का घर, गांव के घर का है। जागिए ब्रज राजकुमार कमल कुसुम फूले, ये लाइन हो गया आपका सूरदास के पद का लाइन है। फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर में अगर चलते हैं तो नाम ले भरे उदर एक प्रभु दासी दास कहाई, ये तुलसीदास के पद का है, तुलसीदास के पद का है। अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बिसनी किस कहानी की पात्र है? तो बिसनी जो है वो सिपाही की माँ, सिपाही की माँ की एक पात्र है। सूबेदारनी किस कहानी की पात्र है? तो सूबेदारनी जो है उसने कहा था का पात्र है। वजीरा सिंह किस कहानी के पात्र है? तो वजीरा सिंह भी उसने कहा था का पात्र है। धांगर को अठारहवीं शताब्दी के अंत में किस कार्य के लिए लाया गया था? तो नील की खेती के लिए लाया गया था अंग्रेजों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन को फिफ्टी नाइन में बोल रहा है निमोनिया से मरने वाले को मुरब्बे नहीं मिला करते, ये लाइन लिखा गया है उसने कहा था, उसने कहा था। व्यक्ति व्यक्ति से नहीं हमें तो नीतियों से झगड़ा है, ये लाइन बोला गया है जयप्रकाश नारायण जी के द्वारा। ओ सदानीरा हिंदी साहित्य में किस विद्या के अंतर्गत आते हैं? एक्चुअली इसे तो आपको निबंध कहा जाता है, लेकिन यह एक प्रकार का यात्रा वृत्तांत भी है। रामधारी सिंह दिनकर जी, रामधारी सिंह दिनकर जी किस विश्वविद्यालय में उपकुलपति के पद पर रहे हैं? तो भागलपुर विश्वविद्यालय, भागलपुर विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में जो है शिक्षा शीर्षक पाठ क्या है? शिक्षा जो है वह एक तर्कशास्त्र है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, नाभादास किस प्रकार के भक्ति कवि थे, भक्त कवि थे? तो वो थे राम सगुन, सगुणोपासक राम भक्त।
हिंदी समन्वयवादी, हिंदी समन्वयवादी का कवि किसे कहा जाता है? वो तुलसीदास जी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अपने लेखन में मोपांसा, अपने लेखन में मोपांसा ने कैसे समाज के चाल चरित्र को बेपर्द किया है? तो मोपांसा जो रस्सी का टुकड़ा के राइटर हैं, उन्होंने बुजुर्वा, बुजुर्वा क्लास के चाल चरित्र को बेपर्द किया है। किसका बटुआ, किसका बटुआ बेंजेविल सड़क पर गिर गया था? तो मैत्र हुलब्रेक का, मैत्र हुलब्रेक का बटुआ गिर गया था। अगला क्वेश्चन है कि चित्ररेखा किस कवि की रचना है? तो चित्ररेखा जो है मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है। अगला क्वेश्चन है, क्लर्क की मौत शीर्षक कहानी में क्लर्क का नाम क्या है? तो इवान दमित्रिच चेखोव। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी हिंदी, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति निम्न में से कौन से थे? तो अशोक वाजपेयी थे। आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं, यथार्थ को रचता भी है, ये लाइन है आपका मलियत जी का। किसका लाइन है? मलियत जी का, हंसते हुए मेरा अकेलापन का। जब देश के बाहर का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों के भाव को पूर्णता भुला देना चाहिए। ये पंक्ति जो है ये एक लेख और एक पत्र का है, एक लेख और एक पत्र का है। फिर हो गया आपका ओम प्रकाश और सुखदेव सिंह त्यागी किस शीर्षक पाठ के पात्र हैं? तो ओम प्रकाश झूठन के हैं, सुखदेव सिंह त्यागी झूठन के हैं। अगला क्वेश्चन 74, गंडक नदी की चर्चा किस शीर्षक पाठ में है? तो ओ सदा नीरा में है। मुक्तिबोध का पूरा नाम क्या है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध, गजानन माधव मुक्तिबोध है। जय कृष्णमूर्ति, जय कृष्णमूर्ति, जय कृष्णमूर्ति के पिता का नाम क्या था? नारायणा जिद्दू। उदय प्रकाश की माता का नाम गंगा देवी, उदय प्रकाश की माता का नाम गंगा देवी। मोहन राकेश, मोहन राकेश का जन्म स्थान कहाँ है? मोहन राकेश का जन्म स्थान अमृतसर पंजाब, अमृतसर पंजाब में है। अगला क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर 79, सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म स्थान इलाहाबाद, निहालपुर इलाहाबाद उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन हो गया ज्ञानेंद्र पति का जन्म स्थान, तो ज्ञानेंद्र पति का जन्म जन्म स्थान पत्थरगामा गोड्डा झारखंड, पत्थरगामा गोड्डा झारखंड, तो गोड्डा झारखंड है। दुस्साहस का संधि विच्छेद क्या होता है? दो जोड़ साहस होते हैं। अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होता है? अनुजोड़ ऐसन होते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आलस, आलस शब्द का विशेषण क्या होता है? आलस शब्द, सॉरी, आलस शब्द में उपसर्ग क्या है? तो आ होते हैं। क्वेश्चन नंबर 84, 84 में चलते हैं। अज्ञान शब्द में उपसर्ग क्या? अ, अज्ञान में अ उपसर्ग है। परलोक शब्द में उपसर्ग क्या है? तो परलोक में पर है उपसर्ग। जुर्माना में कौन सा प्रत्यय है? जुर्माना में आना है प्रत्यय।
पंकिल, पंकिल में कौन सा प्रत्यय है? तो इल है प्रत्यय, इल। चमक शब्द क्या है? चमक शब्द एक्चुअली स्त्रीलिंग होते हैं। चमक शब्द क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। यात्रा शब्द क्या है? यात्रा शब्द, यात्रा खत्म हो गई, यात्रा हो रही है, ये भी आपका स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। अगला जो है कुहासा, कुहासा शब्द जो है वो आपका पुल्लिंग है, कुहासा पुल्लिंग होते हैं। सभा शब्द क्या है? सभा जो है आपका स्त्रीलिंग है। कुछ कलेक्टिव नाउन पुल्लिंग होते हैं और कुछ कलेक्टिव नाउन स्त्रीलिंग होते हैं। चलिए अनल शब्द, अनल शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? आग, अनल मतलब आग होता है। आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची चिरंजीवी, आयुष्मान का शब्द का चिरंजीवी। का कनिष्ठ, कनि सॉरी कनिष्क, कनिष्क शब्द का विलोम शब्द क्या होता है? कनिष्क, कनिष्ठ होना चाहिए, कनिष्क, अच्छा ज्येष्ठ, कनिष्ठ मतलब छोटा, ज्येष्ठ मतलब बड़ा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, स्वदेश, स्वदेश का विलोम शब्द होते हैं परदेश। स्वदेश का क्या होता है? परदेश होते हैं। उन्नति शब्द का विलोम शब्द उन्नति का अवनति होते हैं। अधिकतम शब्द का विलोम शब्द होता है अधिकतम का न्यूनतम होते हैं। उसके बाद डॉ का उच्चारण स्थान जो है वो आपका कंठ होता है। क्या होते हैं? कंठ। उसके बाद हो गया टॉ का उच्चारण स्थान जो है, टॉ का उच्चारण स्थान अभी अगर इसमें देखिएगा तो इसमें आपको देखना ये पड़ जाता है कि देखना पड़ता है कि कहाँ का उच्चारण हो रहा है। तो टॉ जो होते हैं टवर्ग वर्ग में आते हैं, तो टॉ का उच्चारण स्थान जो है ये आपका मूर्धा है। क्या है? मूर्धा। और सौ ब का उच्चारण स्थान क्या है? तो ब का उच्चारण स्थान जो है होस्ट है। क्या है? होस्ट, टॉ। तो ये हो गया होस्ट। ओके, आशा करता हूँ आप लोग का एग्ज़ाम, आशा नहीं हंड्रेड परसेंट विश्वास आप लोग का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया होगा। ठीक है, अब रिजल्ट का वेट करते हैं और फिर एक दिन हम मिलते हैं। Okay, thank you, bye bye.